रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, तुझे मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, मैं राहुल सर आप सभी का आज की इस स्पेशल वीडियो में हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ। बच्चों, बहुत ही स्पेशल क्लास आज हम करने वाले हैं और बहुत बेहतरीन क्लॉक घड़ी, मैं आपको एंगल, दो घड़ी की दो सुइयों के बीच का एंगल फाइंड आउट करने के लिए बताऊँगा और वो भी बिना पेन उठाए trick, trickily solution, magic solution हम करने वाले हैं। और सभी बच्चे हमारे साथ जल्दी जल्दी से कनेक्ट हो जाएँगे आज की इस वीडियो में। लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और हमारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेंगे जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो बहुत ही बेहतर, बेहतरीन क्लास आज हम करने वाले हैं भाई। एंगल बाई हैंड्स एक फॉर्मूला होता है, इसके थ्रू बहुत सारी ऐसी चीजें करने वाले हैं, मैजिक ट्रिक आपको बताने वाले हैं जिसके थ्रू आप बिना पेन उठाए घड़ी की दो सुइयों के बीच का एंगल फाइंड आउट कर पाएँगे, वो भी ट्रिकली। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास की और बहुत बेहतरीन क्लास होने वाला है। और कहा गया है कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा और प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। थक करना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। और इन्हीं चंद लफ्जों के साथ हम अपनी क्लास की शुरुआत करने वाले हैं। और आज हम क्या पढ़ेंगे माय डियर स्टूडेंट्स, ये देखो बहुत बेहतरीन क्लॉक आज हम इसके बारे में पढ़ने, पढ़ने वाले हैं। देखिए क्लॉक में दो तीन तरह की क्लासेस करवाई जाती है। एक तो बहुत लंबा क्लास है वो नहीं, आज हम मैजिक ट्रिक बताएँगे। जैसे मान लीजिए ये क्लॉक है, तो ये मान लीजिए दस बजकर, आई थिंक दस बजकर दस मिनट हो रहा है, तो प्रश्न पूछा जाता है कि सर अगर घड़ी में दस बजकर दस मिनट हो रहा हो तो इन दो घड़ी के सुइयों के बीच कौन, कितने डिग्री का एंगल बनेगा। मान लीजिए इन दोनों सुइयों के बीच कितने डिग्री का एंगल बनेगा, अगर इन दोनों सुइयों के बीच कितने डिग्री का एंगल बनेगा। आज की क्लास कुछ इस तरह से होने वाली है, ठीक है, कि हम आपको घड़ी की सुइयों के बीच का एंगल फाइंड आउट करने बताएँगे, वो भी बिना पेन उठाए चुटकियों में समाधान। कहेगा सर दिस इट, अ, क्या ये पॉसिबल है? जी हाँ बच्चों, बिल्कुल पॉसिबल है और बहुत मजा भी आएगा। आप हमारी क्लासेस कर रहे हैं काफी टाइम से, मैं बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स देख रहा हूं, इसमें कोई डाउट नहीं है, बच्चे बहुत बढ़िया फीडबैक दे रहे हैं और सभी का शुक्रिया, धन्यवाद कि आप हमारे प्लेटफॉर्म पे बहुत बेहतरीन ढंग से सीख रहे हैं कुछ। चलिए नाउ देखिए, क्लॉक की शुरुआत करने से पहले मैं आपको कुछ बेसिक जानकारी देना चाहूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल, जैसे मान लीजिए कि एक व्यक्ति यहाँ पर है, ठीक है, अब वो व्यक्ति यहाँ पर है और मान लीजिए कि वो ऐसे राउंड करते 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 उसने फिर, फिर वो यहाँ पे आ गया, मतलब जहाँ पे था फिर वो वहीं पे आ गया। तो आपको भी पता है कि अगर कोई व्यक्ति जिस स्थान पे है उस स्थान पर एक राउंड, एक गोला मारे तो उस व्यक्ति के द्वारा कितने डिग्री का कोण बनता है? 360 डिग्री का कोण बनता है। क्या मैं सही बोल रहा हूँ? अगर कोई व्यक्ति इस बिंदु पर है और वो रो-, राउंड मारकर फिर इसी बिंदु पर वापस आता है तो इस बिंदु पर उस व्यक्ति के द्वारा कितने डिग्री का कोण बनाया जाता है? 360 डिग्री। और इसको शायद हम 0 डिग्री भी कह सकते हैं अगर आपने अच्छे से ट्रिगोनोमेट्री अच्छे से पढ़ा है तो। अच्छा, अगर आपसे कोई बोल दे कि सर 450 डिग्री का एंगल बनाओ, बच्चा 450 डिग्री का एंगल बनाओ, देखो कैसे बनता है।
यहाँ से चलिए, यहाँ से यहाँ साढ़े तीन सौ डिग्री सॉरी तीन सौ साठ डिग्री। हमें क्या चाहिए? हमें साढ़े चार सौ चाहिए, हम यहाँ से यहाँ तक आ जाएँगे। और ये जो एंगल होगा, कहिएगा सर ये तो 90 डिग्री है, ये 90 भी है और ये साढ़े चार सौ भी है, क्योंकि आपने पढ़ा होगा साइन साइन 360 ऐसे कर सकते हैं ना, साइन साढ़े चार सौ डिग्री, मान लीजिए अगर कहीं पे लिखा हुआ है तो आप इसको लिख सकते हैं साइन 360 प्लस नब्बे, और आपने पढ़ा होगा टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में, साइन 360 प्लस थीटा, साइन थीटा, क्योंकि 360 पे परिमिति चेंज नहीं होता है, यानी ये आपका क्या हो जाएगा, साइन नब्बे। जब हम साइन साढ़े चार सौ को क्या कर सकते हैं, साइन नब्बे कह सकते हैं। लेकिन हमें इससे कोई मतलब नहीं है, हम तो ऐसे बेसिक नॉलेज के लिए ये इतना सिखा दिए। अब आइए हम सीधे सीधे टॉपिक पर आते हैं, सीधे सीधे कॉन्सेप्ट पर आते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें तीन तरह की सुइयाँ मिल रही है, ये सेकंड वाली नहीं, ये मिनट वाली और ये घंटे वाली। तीनों के बारे में हम जानकारी लेते हैं, उसके बाद एक मैजिक ट्रिक बताएँगे। देखिए पहले मैजिक ट्रिक बता देंगे फिर मजा नहीं आएगा, क्योंकि आज के क्लास में कुछ सीखने वाले हैं सिर्फ, ठीक है, बहुत बेहतरीन ढंग से। तो देखिए मैजिक ट्रिक पहले अगर मानकर चलिए मिनट वाली सुई की बात करें, ठीक है, मिनट वाली सुई। देखिए आज की क्लास करने के बाद आप मुझे कहोगे कि सर आज फिर से आपने कुछ बेहतरीन सिखाया है हमें। मिनट वाली सुई, देखिए मिनट वाली सुई, अगर मैं मिनट वाली सुई के ऊपर डिस्कस करूँ तो हमें पता है कि मिनट वाली सुई अभी दो पर है, एम आई राइट? मिनट वाली सुई अभी दो पर है और हमें पता है कि अगर फिर से वो दो पर आ जाए तो 360 डिग्री, क्योंकि कोई व्यक्ति यहाँ पर है और फिर से वो वहीं पे आ जाए तो उस व्यक्ति का द्वारा 360 डिग्री का कोण बनता है। तो आप बताइए कि अगर मिनट वाली सुई अभी दो पर है, अभी दो पर है, फिर से दो पर आएगा तभी तो 360 का एंगल बनेगा डिग्री। अच्छा व्यक्ति स्पीड में आए या स्लो आए कोई फर्क नहीं पड़ता, 360 का 360 ही बनेगा। तो अभी मान लीजिए ये सुई दो पर है, फिर से ये दो पर कब आएगा? कहिए सर दस बज के दस मिनट में है, अगला ग्यारह बज के दस मिनट में। यानी सिंपल सी बात है कि मिनट वाली सुई, मिनट वाली सुई, ठीक है, साठ मिनट में, ये एम आई राइट, साठ मिनट में कितने डिग्री का कोण बनाती है? 360 डिग्री का। तो एक मिनट में 360 बटे साठ कितने डिग्री का, कितने डिग्री का? छह डिग्री का। मिनट वाली सुई एक मिनट में छह डिग्री का एंगल बनाती है। कॉपी में नोट करिएगा, बहुत बेहतरीन सीख चुके हैं हम एक चीज। क्यों? क्योंकि सर अभी दस बजकर दस मिनट हो रहा है, फिर से इसको दो पर आने के लिए, यानी दस दस पर होने के लिए, मतलब फिर से ये अगले घंटे ही आपका आएगा ना, यानी कितना घंटा लेगा? एक घंटा लेगा। तो फिर ये ग्यारह दस में आपको फिर से उसी दो पर दिखेगा। तो यहाँ से चलकर फिर से इसको यहाँ तक आने में टोटल इसको लग जाएँगे एक घंटे, और तब ये व्यक्ति, तब ये ये घड़ी सुई जो है वो साठ तीन सौ साठ डिग्री का कोण बनाएगा। तो एक मिनट में तीन सौ साठ बटे छह, छह डिग्री का कोण बनाएगा। अब आइए मिनट वाला हो गया, घंटे वाली की बात करें, घंटे वाली सुई, घंटे वाली सुई कॉपी में नोट करते चलिएगा, ये आपकी ज़िम्मेदारी है, आपका कर्तव्य है, ठीक है। अपने कर्तव्यों का निर्वहन करें और कॉपी में नोट करते चले और बेहतरीन ढंग से। एक दिन बहुत जल्द हम आपके सामने बहुत बेहतरीन लाइव बातचीत करने वाले हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। आप लोगों से बहुत जल्द हम फेस टू फेस बातें करेंगे, भाई किनकी क्या परेशानी है, कौन बच्चा किस चीज की तैयारी कर रहा है और किनको किसके ऊपर ध्यान रखना चाहिए। घंटे वाली सुई, अब देखिए घंटे वाली सुई किस पे है सर? हमें पता है घंटे वाली सुई दस पे है, अब बताइए फिर से ये दस पे कब आएगा? कहेंगे सर अगर ये दिन में दस बजे है तो फिर ये रात में दस बजे आएगा। यानी सीधे सीधे बताइए ना कितने घंटे बाद या कितने मिनट बाद? कहिए सर मिनट तो पॉसिबल है नहीं, शायद ये बारह घंटे बाद फिर से दस पे आएगा। तो मैंने बोला धीरे जाए या स्लो जाए, एंगल तीन सौ साठ ही बनेगा। आप यहाँ से मान लो कि यहाँ से यहाँ तक चले, एक मिनट लगा, कितना डिग्री? तीन सौ साठ डिग्री। यहाँ से यहाँ चलने में दो घंटा लग गया, तीन सौ साठ डिग्री। यहाँ से यहाँ चलने में दस दिन लग गया, तीन सौ साठ डिग्री ही एंगल बनेगा। यानी घंटे वाली सुई जो है वो पूरे दस घंटे, सॉरी माफी चाहेंगे, <laughs> बारह घंटे में, बारह घंटे में कितने डिग्री? तीन सौ साठ डिग्री। कितने बार में? तीस बार में। यानी एक घंटे में कितने डिग्री का? तीस डिग्री का कोण बनाती है घंटे वाली सुई। समझिए इस चीज को, घंटे वाली सुई एक घंटे में तीस डिग्री का, और एक घंटा में हमें पता है कि एक घंटा में होता है साठ मिनट, और साठ मिनट में तीस डिग्री, तो एक मिनट में थर्टी बाई सिक्सटी। ये देखिए डायरेक्ट ऑरल पूछता है, मौखिक पूछता है, कितने डिग्री का? आधे डिग्री का कोण। कॉपी में नोट करिए चार लाइनें कि घंटे मिनट वाली सुई साठ मिनट में तीन सौ साठ डिग्री, एक मिनट में छह डिग्री। घंटे वाली सुई बारह घंटे में तीन सौ साठ डिग्री, क्योंकि एक राउंड घुमाने में उसको बारह घंटे लगता है, एक घंटे में तीस डिग्री। और हाँ, घंटे वाली सुई साठ मिनट में, एक घंटा यानी कितना? साठ मिनट में तीस डिग्री, तो एक घंटे में साठ मिनट में तीस डिग्री, तो एक मिनट में थर्टी बाई सिक्सटी, आधे डिग्री का कोण बनाएगी जी घंटे वाली सुई। ये जो सुई है, ठीक है, ये जो सुई है वो एक मिनट में मात्र आधा डिग्री खसकेगी, ठीक है, कितना? सिर्फ आधा डिग्री। चलिए घंटा और मिनट हो गया। सेकंड वाली की अगर बात करें, सेकंड वाली सुई कॉपी में नोट करते चलिएगा, सेकंड वाली सुई, ठीक है, सेकंड वाली सुई के ऊपर आइए डिस्कस करते हैं माय डियर स्टूडेंट. सेकंड वाली सुई अभी सात पे है, आप बताइए फिर से सात पे कब आएगी? सर एक राउंड ऐसे मारेगी सात पे आ जाएगी, कितने देर में? एक मिनट में, क्योंकि सेकंड वाली सुई टक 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 करते करते तुरंत एक सात पे आई, फिर एक मिनट बाद सात पे, फिर एक मिनट बाद सात पे, यानी सेकंड वाली सुई साठ, सॉरी सेकंड वाली सुई साठ सेकंड में एक चक्कर लगाती है, यानी साठ सेकंड में तीन सौ साठ डिग्री। काट दीजिए छह बार में कटेगा, एक सेकंड में तीन कितने डिग्री का? छह डिग्री का कोण। जैसे देखिए रात में कभी सोते हैं ना, जब आसपास बिल्कुल आवाज कम हो रहा हो तो देखते हैं कि एक घड़ी की सुइयों की आवाज सुनाई पड़ती है, टक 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 टक, तो कौन करता है? वो सेकंड वाले का काम है। तो आज जैसे ही नींद आए ना इस वीडियो को देखने के बाद, और जैसे ही नींद आए रात में, एक बार टक करे, कही अरे राहुल सर ने आज ही बताया था छह डिग्री बन गया, फिर से टक करे, फिर से छह डिग्री बना, टक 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 करते रहे, छह छह डिग्री छह छह डिग्री बनते जाएगा। तो आज जब रात में सोइएगा और अगर घड़ी ऑब्वियसली सुनाई तो पड़ेगा ही पड़ेगा, हमारी याद भी आएगी उस समय कि अच्छा सर आज ही ने तो सर ने पढ़ाया था कि सेकंड सेकंड वाला एक बार टक करे छह डिग्री, एक बार टक करे छह डिग्री, फिर एक बार टक करे छह डिग्री, साठ मिनट साठ सेकंड तक साठ बार टक करे, साठ छक्का तीन सौ साठ डिग्री, एक बार घूम जाएगा। क्योंकि एक बार घूमने में एक ही मिनट लगता है, एक मिनट में साठ सेकंड, एक सेकंड में छह डिग्री, साठ सेकंड में तीन सौ साठ डिग्री। सीख चुके हैं आप इस टॉपिक को, क्लियर है?
क्लियर है? सेकंड वाली सुई एक बार टक करेगा छह डिग्री, मिनट वाली सुई एक मिनट में, यहाँ देखिए बताए थे ना, सॉरी, मिनट वाली सुई एक मिनट में छह डिग्री का एंगल बनाएगी, घंटे वाली सुई एक घंटे में तीस डिग्री, एक मिनट में आधे डिग्री का एंगल बने। सीख चुके हैं मेरे हिसाब से। अब आइए एक सवाल कुछ इस तरह से, कुछ इस तरह से सवाल देखो बच्चा, कुछ इस तरह से जिसके ऊपर हम आज डिस्कस करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर पहला सवाल है, यदि घड़ी में आठ बजकर बीस मिनट हो रहा हो, यदि घड़ी में, कॉपी में अपने अपने कॉपी में प्रश्न को लिखो, मैं तो ऐसे शॉर्ट में बताऊँगा, घड़ी में आठ बजकर बीस मिनट हो रहा हो तो मिनट और घंटा वाली, मिनट और घंटा वाली सुई के बीच कितने डिग्री का कोण बनेगा जी? That's very very important question. यदि अभी इस पे भी बता देंगे, दस बजकर बारह मिनट हो रहा है ना, उस पे भी बता देंगे। अभी कितने पर? आठ बीस पर। ये देखो इस तरह से आठ बीस बजता है जी, आठ बीस ऐसे मेरे हिसाब से नहीं, यही है ना। अभी थोड़ा सा इसको और नीचे कर देते हैं, ये तो नौ बज गया, फिर एक बार फिर से करते हैं, चलो चलो आठ बीस, आठ यानी ऐसे और बीस यानी ऐसे, यानी आपको ये फाइंड आउट करना है कि कितने डिग्री का कोण बनेगा। देखिएगा जब इस तरह का सवाल हो कि घड़ी में आठ बीस बज रहा हो, नौ पंद्रह हो रहा है, दस पच्चीस हो रहा है, बारह पंद्रह हो रहा है, सत्रह अठारह हो रहा है, कुछ कुछ भी इस तरह के सवाल आए तो आप याद रखिएगा एक फॉर्मूला होता है कि घड़ी के घंटे और मिनट की सुइयों का बीच एंगल अगर हमें फाइंड आउट करना है तो एंगल बराबर फॉर्मूला होता है थर्टी एच माइनस ग्यारह बाई टू एम, ठीक है, थर्टी एच माइनस ग्यारह बाई टू एम। और सिंपल सी बात है माय डियर स्टूडेंट कि एच जो है, ये एच जो है वो घंटा यानी आवर को डिनोट करेगा और एम जो है ये आपके मिनट को डिनोट करेगा, ठीक है। तो आठ बजकर बीस मिनट हो रहा है, यानी ये वाला हमें फाइंड आउट करना है, ये आठ है और ये बीस मिनट है, आठ बजकर बीस मिनट हो रहा है तो घंटे, घड़ी के घंटे और मिनट की सुइयों के बीच एंगल, तो देखिए कैसे ट्रिक करेंगे। सॉल्यूशन कितना भाई, आठ बीस है ना, थर्टी एच माइनस ग्यारह बाई टू एम, देखिए तीस गुने आठ माइनस ग्यारह बटे दो, ग्यारह बटे दो और यम कितना, बीस मिनट है ना जी, तो ये दस बार में कटेगा, तीस अठी दो सौ चालीस और दो सौ चालीस में ग्यारह दहे के एक सौ दस डिग्री घटेगा, एक सौ तीस डिग्री का एंगल बनेगा। This is the right answer of this question. Clear है? बिल्कुल सीख रहे हैं आप, समझ में आ रहा है। अब एक क्वेश्चन और देते हैं हम अपने मन से कि यदि घड़ी में नौ बजकर नौ बजकर पचास मिनट हो रहा है तब कितने डिग्री का कोण बनेगा? देखिए थर्टी एच माइनस ग्यारह बाई टू एम, तीस गुने नौ माइनस ग्यारह बटे दो गुने पचास, ठीक है, नौ तिया दो सौ सत्तर घटाओ पच्चीस बार में ना, पच्चीस गुने ग्यारह। अच्छा ऐसा करते अभी यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाएगा आपको, अभी दस पचास हम कर देते सीखने के लिए, ठीक है। तो थर्टी इसलिए क्योंकि माइनस में आएगा ना, फिर आप कंफ्यूजन हो जाओगे। तो तीस गुने दस माइनस ग्यारह बटे दो गुने पचास, अब देखिए पच्चीस बार में कटेगा, तीस दहे के तीन सौ माइनस पच्चीस गुने ग्यारह दो सौ पचहत्तर, यानी कितने डिग्री का कोण बनेगा, पच्चीस डिग्री का कोण बनेगा। सीख चुके हैं। एक क्वेश्चन था देखिए ये वाला कि घड़ी में यदि दस बजकर बारह मिनट हो रहा है, ये घड़ी है ना, दस बजकर बारह मिनट हो रहा है, तब देखिए कितने डिग्री का एंगल बनेगा। सेम फॉर्मूला यूज करिए, थर्टी एच माइनस ग्यारह बाई टू एम, तीस गुने दस माइनस ग्यारह बटे दो और गुने बारह, दस दस नहीं था वो, दस बारह था वो, आप समझ सकते हैं। छह बार में कटेगा, तीस दहे के तीन सौ माइनस, अब ग्यारह में से छह गया छियासठ। अब समझिए थोड़ा सा यहां पर एक मैजिक ट्रिक यूज करेंगे, तो अब जो है तीन सौ में छियासठ घट जाएगा, तो तीन सौ में छियासठ मान लीजिए सत्तर भी घट जाए तो दो सौ तीस, अब ये छियासठ ही घटाना है तो दो सौ चौंतीस। अब सवाल है कि सर ये दो सौ चौंतीस सही आंसर है? कहेंगे जी नहीं, ये दो सौ चौंतीस आपका गलत आंसर है। कहिएगा कैसे सर, आप ही का तो फॉर्मूला हम यूज करके बना रहे हैं। एक पॉइंट याद रखिएगा, अगर वैल्यू एक सौ अस्सी से अधिक हो जाए, इक्यासी बिरासी नब्बे दो सौ ढाई सौ तीन सौ, एक सौ अस्सी और तीन सौ साठ के बीच अगर आपका आंसर आए, तो एक छोटा सा रूल कहता है क्लॉक का कि बाबू तीन सौ साठ डिग्री में ये जो आया है ना इसको घटा दो। रूल होता है। अब कैसे क्या ये अभी अभी तो मैजिक क्लास कर रहे हैं ना, माइनस टू थ्री फोर, दस में से चार गया छह और पांच में से तीन गया दो, और ये आपका जो है तीन में से दो गया, एक सौ छब्बीस डिग्री बनेगा जी। कितना? एक सौ छब्बीस डिग्री बनेगा। This is the right answer of this question. पढ़े हैं ना, ये इस तरह का ट्रिक होता है, याद रखिएगा, ये हमारा रूल है, ये कोई मतलब ऐसे ही नहीं कि बस। अब देखो मान लो कि अगर मान लो कि ग्यारह बजकर बीस मिनट हो रहा है, तब घड़ी के घंटे और मिनट की वाली सुई थर्टी एच माइनस ग्यारह बाई टू यम, तीस गुने ग्यारह बटे ग्यारह बटे दो गुने यम की वैल्यू बीस, दस बार में कटेगा, तीस गुने ग्यारह तिया तीन सौ तीस माइनस ग्यारह दही के एक सौ दस। समझिएगा इस चीज को, घट के कितना आया, घट के आया दो सौ बीस। हमने बोला एक सौ अस्सी से अधिक रहे तो ये आपका आंसर नहीं होगा, ठीक है, ये घट के आया। तब क्या करेंगे, तीन सौ साठ में दो सौ बीस घटा दीजिए, ये आपका आ जाएगा एक सौ चालीस डिग्री, और ये आपका करेक्ट आंसर है। और ये छोटा सा बेहतरीन क्लास आपको कुछ नया कुछ सिखा के गया होगा। हम चाहेंगे कि एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप बताएं हमें कि इस वीडियो के बाद आप कितना ज्ञान प्राप्त कर चुके हो हमसे। और बहुत जल्द हम आपके सामने एक बार लाइव आने वाले हैं आप सभी से। हमारा नया कैमरा लग चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इससे जो पिछला कैमरा था वो इतनी अच्छी क्वालिटी नहीं दे रहा था, लेकिन मे बी ये कैमरा बहुत अच्छी क्वालिटी दे रहा होगा आपको। और आप हमारे साथ मक्खन बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं हमारे एप्लीकेशन के थ्रू, वहां पे भी कंटिन्यू मैथ और रीजनिंग की तैयारी करवाई जा रही है। Okay, and best of luck. I hope कि आप बहुत बेहतरीन विकास करें, बहुत बेहतरीन ढंग से इस, हमारे इस प्लेटफॉर्म को अपने जितने भी दोस्त हैं सबके साथ फैलाते रहे, शेयर करते रहे, सब्सक्राइब करते रहे, लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। और हाँ, कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट डालते रहिए, मैं देखते रहता हूँ, रिप्लाई करूं या ना करूं मैं हर स्टूडेंट का कमेंट देखता हूं। और Telegram पर जुड़िए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram का लिंक है। Okay, bye bye, take care.